कि है आपकी चाहे कोई सी भी वीखनस हो जिसको आप अपनी वीकनेस समझते कमज़ोरी समझते हैं कचाहे आपको इसलिघनी Celine कौन कि यह वो आपको रहिए हो जेकिन हमें किसी चीज को डबाना नहीं है कि यह कि यह द्वाने का मतलब होता है उसके प्रति-्विध्रो को करना दवाने का मतलब यह होता है कि हम उससे हार रहे हैं दवाने का मतलब suppress करने का मतलब resist करने का मतलब होता है कि वो जो समस्या है वो इतनी बड़ी हो गई है कि हमने सब कुछ अपना उस पर लगा दिया है तो बात करेंगे आज दे आट आप नोट सब्रैसिंग आप कुछ भी कर रहे हैं मान लीजे कि आपको स्प्रिट्ट इन इंट्रस्ट है और आप बहुत अच्छा प्रिट्टी में आपका पैशन है अध्यात में आपको बहुत अच्छा मन लगता है लेकिन एक तरफ आप पैसे भी कमाना चाहते हैं, you want to earn money, तुम दुनिया की हर एक चीज महसूस करना चाहते हो, experience करना चाहते हो, not इस टाइब की experience नहीं कि जो एक जिद वाला experience है कि मुझे करना ही करना है, नहीं, जस्ट फ्लो होते हुए तुम सब को तुम सारे स्वात को चखना चाते हो तो अगर तुम पैसे कमा रहे हो, अगर तुम कोई बिजनेस कर रहे हो या तुम कोई काम कर रहे हो, उसको बहुत ध्यान से करो उसको बहुत ध्यान से करो उसमें पूरा तरह से उसमें खो जाओ, उसको ही अपनी मेडिटेशन बना लो मेडिटेशन यह नहीं कि आपने दिन में 30 मिनट कर ली, दुफैर में 30 मिनट कर ली, शाम को एक गंटा कर ली, या फिर ऐसे टाइम बाढ़ दिया यह मेडिटेशन नहीं है अब जिस भी काम को कर रहे हैं, उस काम को बहुत ध्यान से करो उस काम में होकर और उसमें खोकर एक दम और ध्यान में, आप सबसे पहले यही बात समझनी क्लियर जिरूरी है कि ध्यान में करने का च्या मतलब है द्यान में करने का मतलब है कि उसको लेकर पूरी तरह से अवेर रहना लेकिन चॉइस लेस तरीके से लेकिन चुनाब रही तरीके से तो जब आप देखोगे कि आप आपको गुस्सा आ रहा है बहुत ते जो अगली बार गुस्सा करना बड़े भ्यान से करना मेडिटेशन बना लेना उस गुस्से को भी आप देखोगे कि अगली बार आप आपको गुस्से पर बहुत अच्छा कंट्रोल होगा आप देख पाओगे कि कि मुझे गुस्सा आ रहा है आपकी तई सारे लोग कोई जो है वो अश्च्छल कॉंटेक्स बनाना चाहता है अपने उसको यह चीज इस्पुरिच्वल्टी में भी आगे बढ़ना लेकिन उसको यह चीज उसको यह चीज भी करनी है हुआ है लेकिन डू इट विट एक्स्ट्रअ क्यैर उसको भी ध्यान बना लो यह उसको भी जब तुम ध Tail मना लोंगगे उसको भी उछा मैसूस कर लोगे फ्यिल कर लोगे तो तुम नो तुम उसको पूरा जी लिया को छोड़ा नीव तो जो भी चीज है लेकिन अगर आप सब्प्रेस करोगे यह तो साइनुटिफिकली भी प्रुवन है और साइक आर्टा कि बताते हैं कि अगर आप किसी तुम निकालेगी इसको बिल्कुल ओपन छोड़ दो बिल्कुल खुला छोड़ दो कम्प्लीटली ओपन यह बहुत स्ट्रॉंग एनर्जी है लाइफ इस एनर्जी अपना रास्ता निकाल देगी लेकिन अगर तुम सब्प्रेस करोगे तो इससे तुम लड़ रहे हो अपनी एनर्जी यहां पर वेस्ट कर रहे हैं तो जब तुम हर एक चीज को ध्यान मना लेते हो तो तुम हर एक चीज को चाहिए वो तुम अपना तुमें बहुत सारी चीजे जुट्म बांध रहे हैं अगर आप बात करें सेक्स की या मनी की या कोई भी चीज़व जो तुम्हें बांध रही है उसको तुम एक्स्ट्रा कयर से करोगे ध्यान से करोगे, अवेर होके करोगे, पूरी अटेंशन दोगे उस चीज को पुरा उसको ही तुम मेडिटेशन बना लोगे, then you will see कि ये चीजे तुम्हें कंट्रोल नहीं करेंगे, तुम इन चीजों को कंट्रोल करोगे, फिर ये चीजे तुम्हें परिशान नहीं करेंगे, तुम्हारे मार्ग में बाधा नहीं बनेगी, बॉन्डेज नहीं बनेगी, बलकि तुम्हें फ्री करने के लिए, जो रिक्वारिमेंट है, उस हिसाब से तुम इनको पूरा करपाऊगे, तो spirituality is not about suppressing, कि हम suppress कर देते हैं बस, आखे अगर कुछ गलत देख रही हैं तो आखों को फोल्ड लेते हैं, कान अखर कुछ गलत सुन रहे हैं तो कानों में किले ठोक लेते हैं, या मुँपे टेप लगा लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, उस चीज को इतने ध्यान से कर जाओ, कि दुबारा उसको करनेगा फिल मनी ना करें दुबारा बस वो नाम के रहा जाए वो चीज़ अगर आप एक्ट्वल में मेडिटेशन जानना चाहते कि रियल मेडिटेशन क्या है तो इसको लेकर मैंने एक कोर्स बनाया है डिटेल में मेडिटेशन की बात की हैं तोटल इसमें 10 वीडियोस हैं स्कोर मेडिटेशन की स्क्रीन पर दियोए नमबर से आप मुझसे कॉंड़ेक्ट कर सकते हैं थैंक्यो वेरी मेंच